आप लोगों की बातों पर पंच्छत तंत्र के एक कथा याद आती है आपने सुनी होगी चार ठग थे एक किसान एक बकरी लेकर की जा रहा था तो चारो ठगों ने कहा कि इस किसान से बकरी कैसी ली जाए तो हो सकता है कि उनको थोड़ा लोकलाज रही हो तो उनने का चलो छीन तो नहीं सार पपाएंगे तो एक काम करते हैं चारो अलग-अलग जगे खड़े हो जाते हैं और अलग-अलग जगे खड़े हो करके हम लोग बोलें कि भई ये कुते का बच्चा कहां लेके जा रहा है तो एक वो किसान बेचारा अपनी बकरी के बच्चे को कंदे में रख करके लेके जा रहा है तो पहले ठक के पास से गुजरता तो बोलता अरे काका ये सब क्या ले जा रहा है कुटे का बच्च को अपने कंद्वे में लेके क्या जा रहा है किसान बोलतारे धूर्थ कहीं के यह कुटे का बच्चनी बकरी का बच्च सा है कि अगले चौराइए प्यूज़ा था- कई अरे जीक रूहा है bukan बोलता है उसको भी डाड़ता का अरे पागल हो गए क्या अरे कुत्ते का बच्चा ने एक बकरी का बच्चा है अगरे आगे बढ़ता है फिर चौती सा ठग मिल जाता है वहाँ भी फिर यही बात उसको बोलता है चौते ठगने भी कहा तो किसान को विश्वास हो गया उसको लगा कि भूला भाला किसान अनदाता किसान महनती किसान उसको विश्वास हो गया यार एक डगती जुड बोलेगा लगता है कि मेरी दृष्टी दोसी ही मुझे हो गया है लगता है ये कुत्ते का बच्चा ही उसने फिंग दिया उसको चारों ठगों का काम पुरा हो गया और चुनाओं में खटा कट खटा कट खटा कट एक लाग का बॉर्ड एक लाग का बॉर्ड कहां गया आप कहां गया एक लाग का बॉर्ड एक लाग का बॉंड और मैं इसलिह कह रहा हूँ सिर्पाल जी भाग गये यहां से लेकिन मैं कह सकता है एक लाग का बॉंड तहां गया और मैं तो आप सबसे कहूँँगा एक बार जईए जन्ता जनार्दन के सामने पूछे उनको कि भाई एक लागता हिसाब मांगे इन लोगों से पैसा गया का कौन खा गया खाने वाले लोग कौन है एक लागता